पांच मैचों की टेस्ट रीच के अभी तीन मैच ही हुए हैं और वह पांच सो से ज्यादा रन बना चिक हैं यही नहीं इसमें टीन सतक भी शामिक हैं वहीं दूसरी तरब भारती बल्लेबाज हैं जो सतक तो छोड़िये रन बनाने के लिए भी रिश्टरगल करते हुए नजर आ रहे हैं केल राहुल के अलावा भारत की तरब से कोई ही बल्लेबाज शतक की पारी नहीं खेल पाया विराट कोहली, अंजिंके रहाडे, चेतेस्वर, पुजारा, रिशब, पन सभी रन बनाने के लिए संघर्ज करके वे नजर आ रहे हैं लीड्स के मैदान पर पुजारा ने एक 90 रन की पारी जरूर खेली लेकिन वहीं शतक लगाने में अस्फल रहे वहीं टीम के भरूसे मन बल्लेबाज अंजिंके रहाडे का बला भी इस सिरीज में खामूश रहा टेस्ट तीम के उत कप्तान अंजिंके रहाडे तीसे टेस्ट की दोनों पारीयों को मिला कर सबसब ये सबसे बाइद बता दिया है माइकल वान ने कहा अंजिंके रहाणे टीम इंडिया के लिए एक इशूट भारत को जैसे इंग्लेंड ने जैक प्रॉली और सिबली को बाहर किया उसी तरह से टीम को रंजिंके रहाणे को चेंज कर देना चाहिए आपको बता दें कि रहाणे ने इंटरनेशनल क्रिकेट में अपना आफरी शतक और श्रीला के खिलाव मेलबर्ण टेस्ट में लगाया था उसके बाद से रहाणे रन बनाने के लिए संगर्थ करते पे नज़रा रहे हैं सीरीज में रहाणे के बल्ले से तीन टेस्ट मैचों में महज एक अर्धश्रतक निकला है वहीं सूरिक मार्यादो टेस्ट में अपना डेवी करने के लिए तैयार बैठे हैं ऐसे में रहाणे की जखा उनको टीम में शामिल किया जा सकता है सूरिक मार्यादो इस समय शांदार फॉम में है वास्रिलंका के खिलाब खेली गई बंडे सीरीज में मैं आफ दो सीरीज रहे थे इसके अलावा सवाल भी लगातार उप रहे हैं केंजिंके रहाणे अगर पॉम में नहीं है तुमें बाहर कर सूरिक मार्यादो को टीम में शामिल किया जाना चाहिए